Hello friends, welcome to stock market tricks once again. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे निफ्टी की एनालिसिस पे। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ एंड निफ्टी की एनालिसिस करते हैं बहुत ही सिंपल तरीके से। जो मेरा तरीका है निफ्टी को एनालिसिस करने का ईएमए से एंड कैसे कैसे मैं सपोर्ट और रेजिस्टेंस देखता हूँ मार्केट में, क्या चीज़ें हो रही है option chain से भी, सारी कुछ चीज़ों को मैं यहाँ पे डिस्कस करूँगा एंड बहुत ही सरल तरीके से मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है। तो निफ्टी जो है हमारी बंद हुई है 9039.25 पे, ओके ओके सो ये फाइव मिनट का चार्ट है। अब मैं क्या बोलता हूँ आपको वीडियोज़ में कि पहले मार्केट का आपको रेंज पता होना चाहिए, कहाँ पे इसका एक सप्लाई जोन आ रहा है, कहाँ पे इसका डिमांड जोन आ रहा है। वो कैसे निकालते हैं हम लोग, मल्टीपल ईएमए के थ्रू। मैंने इसमें 200 डे ईएमए 100 डे ईएमए लगाया हुआ है। अभी जो है फाइव मिनट में हम इसको फॉलो नहीं करते हैं। फाइव मिनट में हम ये जो रेंज पता नहीं करते, कम से कम आपको हायर टाइम फ्रेम पे जाना पड़ेगा, like thirty minute, one hour, two hour, और इसके आसपास का हम सप्लाई जोन फाइंड करने की कोशिश करेंगे। तो एक बार हम इसको थर्टी मिनट कर लेते हैं और देखते हैं कि भैया जो हमारा ईएमए है, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, कहाँ पे लाई कर रहा है। तो हमारा जो मेजर मेजर जो एक रेजिस्टेंस सप्लाई जोन बन रहा है थर्टी मिनट में टू हंड्रेड ईएमए हमें कहाँ बता रहा है, नाइन वन थ्री नाइन के आसपास। तो मैं यहाँ पे इसको डबल क्लिक करके एंड यहाँ पे कोऑर्डिनेट्स में जाके नाइन वन थ्री ज़ीरो कर दिया मैंने। ये टू हंड्रेड ईएमए का हमारा जो है ये सप्लाई जोन है, तो क्योंकि मार्केट इसके नीचे है, मतलब ये इसका एक रेजिस्टेंस हो गया two hundred E M A thirty minute. तो ये हो गया आपका two two hundred E M A thirty minute. और हंड्रेड ई एम ए जो है हमारा nine zero seven six, nine zero five six के आसपास, तो ये भी हम एक बार देख लेते हैं। नाइन जीरो एट जीरो के आसपास जो हमारा एक रेजिस्टेंस जोन बन रहा है थर्टी मिनट में हंड्रेड ई एम ए बता रहा है हमें। तो ये हमारा हो गया नाइन ज़ीरो एट ज़ीरो, इसको हम एक एवरेज जो रेंज है बता ये टाइप कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा हंड्रेड ई एम ए का थर्टी मिनट में। चलिए सप्लाई जोन है ये, ऊपर वाला भी सप्लाई जोन है, दोनों को हम लोग रेड कर लेते हैं। इसको हम लोग कर लेते हैं विजिबिलिटी पे, सॉरी स्टाइल पे, एक बार इसको हम लोग रेड कर लेते हैं। रेड कर लिया मैंने, ओके। तो ये हो गया हमारा, ये भी सप्लाई जोन है। चलिए दोनों हो गया, हमें मिल गया थर्टी मिनट में। सो अब एक घंटे में हम लोग चलते हैं, वहाँ पे देखते हैं कि क्या हमें एक वहाँ पे रेंज मिल रहा है। तो अगेन देखिए यहाँ पे नाइन वन थ्री जीरो के आसपास हमें एक घंटे में भी हंड्रेड ई एम एक सप्लाई दिखा रहा है, ओके। तो यहाँ पे हम इसको डबल क्लिक करके ये दिखा देते हैं यहाँ पे कि ये जो सप्लाई जोन है एक घंटे में भी है। तो टेक्स्ट को यहाँ पे हम thirty minute and oblique one hour type कर दिया हमने।
ओके, अब हम इसको टू आवर्स में चलते देखिए जब तक मार्केट इस वाले रेंज को ब्रेक नहीं करेगी तब तक ये ऊपर नहीं जा सकती, तो हमें पास का एक रेंज फाइंड करना है। चलिए हम यहाँ पे भी एक ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस बना देते हैं नाइन टू डबल जीरो के आसपास। चलिए nine two double zero, nine two double zero ये हो गया हमारा टू हंड्रेड ई एम ए, ये हो गया आपका वन आवर में, ठीक है। सप्लाई जोन है, सारा कुछ सप्लाई जोन है ये, मतलब ये रेजिस्टेंस एरिया है। ओके, सो ये हो गया हमारा, ठीक है। अब हम लोग टू आवर्स में चलते हैं और ये देखते हैं यहाँ पे कि क्या आ रहा है यहाँ पे। अगेन ये नाइन टू डबल जीरो के आसपास आ रहा है, दो घंटे में भी, तीन घंटे में चलते हैं, ठीक है। तो ये नाइन टू फाइव जीरो के आसपास आ रहा है। ओके, तो इतने ऊपर रेंज की तरफ हमें नहीं जाना अभी, हम जो हाल फिलहाल जो आसपास की रेंज है उसको लेना है। तो ये तीनों जो रेंज है हमें एक सप्लाई जोन की तरह, मतलब मार्केट यहाँ से आके जो है घूम सकती है, मतलब एक रेजिस्टेंस दे सकता है। अब हम चलते हैं शॉर्ट स्पैन में और यहाँ पे आ, क्या करते हैं, एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हैं एक आवर में, एक आवर में चलते हैं वन आवर्स में, और नीचे से क्या हो रहा है मार्केट में, मार्केट कैसे ऊपर की तरफ जा रही है वो हम पता करने की कोशिश करते हैं। सबसे जो इसका लोएस्ट पॉइंट है ये, इससे हम एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे जो कि ट्रेंड लाइन यहाँ पे हुआ। एंड इस तरीके से हम यहाँ पे देखिए ट्रेंड लाइन में क्या है, कम से कम आपका दो दो पॉइंट जो है मिलना चाहिए और फिर आप उसी को क्या कर दीजिए, एक्सटेंड कर दीजिए। तो टू पॉइंट्स हमारा यहाँ इस तरीके से मिल रहा है। तो मार्केट अभी क्या है, ये जो ट्रेंड लाइन हमें क्या बता रहा है कि मार्केट इस तरह से सपोर्ट ले रही है इस ट्रेंड लाइन पे एंड ऊपर की तरफ बाउंस कर रही है, ठीक है, ओके। और मार्केट हमारी जो बंद हुई है, कहाँ बंद हुई है, नाइन जीरो थ्री नाइन के आसपास। तो भैया ये जो है हमारा एक सप्लाई जोन के आसपास मार्केट बंद हुई है। एंड यहाँ पे क्या होगा कि देखिए मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, मैंने जो ये लेवल ड्रॉ किया है नाइन वन थ्री जीरो है ना, एंड ये मैंने एक जो लेवल ड्रॉ किया है नाइन जीरो एट जीरो, ठीक है। तो ये तो हमारा थर्टी मिनट का सप्लाई जोन था हंड्रेड ई एम ए में। और आप देखेंगे कि नाइन थ्री जीरो वाला जो एक लेवल है, यहाँ पे मार्केट कितनी बार आई है, आप देखिए यहाँ पे मैं आपको एक बार इसको आ, उस पर ड्रॉ करके बता देता हूँ। नाइन वन थ्री जीरो वाला जो लेवल है, देखो आप ये इस यहाँ पे आई है, ये पूरे एरिया में आई है, यहाँ पे आई है, फिर यहाँ पे आके सपोर्ट ली है, ओके। एंड आगे चलते हैं हम, और यहाँ पे आई है, यहाँ पे आई है, यहाँ पे आई है। तो बहुत ही एक तगड़ा रेजिस्टेंस है नाइन वन थ्री जीरो के आसपास, सॉरी यहाँ पे आई है, देख लीजिए आप, ये नाइन वन थ्री जीरो के आसपास बहुत ही तगड़ा एक रेजिस्टेंस है। और नीचे की साइड में अगर हम सपोर्ट की बात करें तो वो हमें कहाँ पे मिलता हुआ नज़र आ रहा है, सो उसको हम लोग कैसे निकालेंगे।
तो उसको निकालने के लिए हॉरिजॉन्टल लाइन लेंगे एंड यहाँ पे देखेंगे कि मार्केट बार बार आके कहाँ पे सपोर्ट ले रही है बार बार। तो आप देखेंगे कि एट नाइन डबल जीरो का जो एक लेवल, एक जोन है, ओके, एट नाइन डबल जीरो का जो एक जोन है, वहाँ पे मार्केट आ रही है, बार बार सपोर्ट ले रही है। कितने बार आपने देखा यहाँ पे सपोर्ट लिया मार्केट ने, पहले इसने इसको रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया, one time, two times, three times, four times, मतलब यहाँ पे कितनी बार आई है। और इसको हम ऑप्शन डेटा से भी देखने की कोशिश करेंगे कि एट नाइन डबल जीरो पे हमें कोई सपोर्ट मिल रहा है क्या। चलिए ठीक है, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, राइट क्लिक करूँगा एंड यहाँ पे ऑब्जेक्ट ट्री एक ऑप्शन होता है, यहाँ पे आपको ब्रश को या फिर जो भी आपने यहाँ पे चीज़ें लगाई हुई हैं उसको यहाँ पे आप मिटा सकते हो इस तरीके से, ठीक है। तो ये मैंने जो है मिटा दिया यहाँ पे, ये मैंने आपको दिखाने के लिए बताया था। सो, अब क्या करते हैं हम इसको option chain से थोड़ी सी एनालिसिस कर लेते हैं कि कहाँ पे हमारा एक बहुत बढ़िया सपोर्ट मिल रहा है मार्केट को, कहाँ पे पुट को बहुत ही मात्रा में सेल किया गया है, सेल में पोजीशन बनाई गई है। तो मार्केट अगर ऊपर जाना होगा, मार्केट को अगर ऊपर जाना होगा, ठीक है, तो जो ये लेवल है nine zero five one, nine one, nine zero five zero के आसपास कोई रेजिस्टेंस इसका बन रहा है क्या, वो हम एक बार option chain से देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आ, ये जो मार्केट हमारी बंद हुई नाइन जीरो फाइव जीरो के आसपास, ठीक है। अब नाइन जीरो फाइव जीरो के आसपास अगर मार्केट नीचे आती है तो नौ हज़ार के आसपास आप देख लीजिए कितना अच्छा एक सपोर्ट है मार्केट को। वाई में देखिए पुट साइड में कितने ज़्यादा यहाँ पे एडिशन हुए हैं, समझ रहे हो आप। तो नौ हज़ार बहुत बढ़िया एक तगड़ा सपोर्ट की तरह काम कर रहा है जो कि हमें ऑप्शन डेटा से मिल रहा है। तो यहाँ पे हम क्या टाइप करेंगे, यहाँ पे नौ हज़ार जो है हमें बहुत बढ़िया एक मार्केट को सपोर्ट दे रहा है। तो नौ हज़ार जो है ये हमें सपोर्ट दे रहा है मार्केट को, सपोर्ट बाई ऑप्शन डेटा। ये हो गया सपोर्ट बाई ऑप्शन डेटा। मैं इसका कलर थोड़ा सा ग्रीन कर लेता हूँ क्योंकि सपोर्ट है ये, तो आपको आसानी हो जाएगी। नौ हज़ार हो गया। उसके बाद अगर हम नीचे की बात करें तो कहाँ पे हमें एक सपोर्ट मिल रहा है, नौ हज़ार को अगर ब्रेक करता है, नौ हज़ार को तो इतनी आसानी से ब्रेक नहीं करने वाला, क्योंकि हमारा जो ट्रेंड लाइन भी है कहीं ना कहीं इसी के आसपास लाई कर रहा है। और अगर नीचे जाता है ये तो एट नाइन डबल जीरो पे भी हमारा अच्छा खासा यहाँ पे बिल्डअप है, तेरह लाख कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे ऐड हुए हैं। एंड एट नाइन डबल जीरो पे रेजिस्टेंस नाम मात्र है, कोई रेजिस्टेंस नहीं है। तो फिर से एक जो सपोर्ट हमारा मिल रहा है वो कहाँ पे मिल रहा है, एट नाइन डबल जीरो पे। तो एट नाइन डबल जीरो क्या है हमारा, अगेन ये दूसरा सपोर्ट हो गया। ओके, ये सपोर्ट बाई, ये भी ऑप्शन डेटा से हो गया।
ओके, ठीक है। तो भैया मार्केट अगर ऊपर जाएगी <clears throat> जहाँ से मार्केट बंद हुई है तो एक बार जो है इसको टेस्ट करने की कोशिश करेगी 9080 को, एंड अगर इसको ब्रेक करती है तो पहला जो सप्लाई जोन है इसका 9130, मार्केट वहाँ आके भी अगर वहाँ पे अगर इसको बहुत सारे सेलर्स अगर मिल गए तो वहाँ से भी मार्केट टर्न हो सकती है। अदरवाइज अगर उसको ब्रेक करती है तो फिर अगेन जो दूसरा इसका सप्लाई जोन है वहाँ पे जा सकती है, जो कि इसका स्ट्रॉन्ग वाला है। तो 9200 के आसपास अगर हम देखें यहाँ पे बिल्डअप की, तो देखिए 9200 के आसपास 16 लाख यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट ऐड है, उससे कम यहाँ पे 12 लाख पे इक्यानवे सौ पे बारह लाख चौंसठ हज़ार है लोग यहाँ पे ऐड, ठीक है। तो इस तरीके से जो हमें रेजिस्टेंस यहाँ पे दिखता हुआ नज़र आ रहा है। अगर ऊपर की तरफ जाती है मार्केट तो nine one double zero, nine two double zero and जो हमारा ये तो जो जोन है वो तो है ही, ठीक है। तो ये तो चीज़ें हो गई भैया जो रेंज हमें मार्केट का कल का मिल गया। अब हम इसको सीपीआर के बाद जो है सीपीआर इस पर लगा के देखते हैं कि वहाँ पे क्या चीज़ें हमें दिखाई दे रही है, कहाँ पे उसका डिमांड जोन आ रहा है कल के लिए, ठीक है। सीपीआर से मार्केट अगर ऊपर होती है तो एक डिमांड जोन के ऊपर होती है, अगर सीपीआर के मार्केट नीचे है, सीपीआर से नीचे, तो वो क्या है, एक जो उसका सप्लाई जोन है उसके नीचे है मार्केट, तो एक जो बेरिश सेंटिमेंट है वो रहता है। तो हम लोग सीपीआर से भी देखने की इसको कोशिश करते हैं। सो अगर मैं इस पर सीपीआर को प्लॉट करूं थोड़ा ऐसा इसको मैं और भी एक्सपेंड कर देता हूं एंड यहाँ पे सीपीआर लगा के देखता हूँ क्या हो रहा है सीपीआर से। ओके, तो आप देखेंगे सेटिंग में गए और डेली पाइवर्ट्स, ठीक है, मैंने डेली पाइवर्ट्स किया है and so previous day high low किया हुआ है। सो मार्केट का जो प्रीवियस डे का हाई लो था, मार्केट का जो प्रीवियस डे का हाई लो था, देखिए ये यहाँ पे बना, मतलब जिस दिन मार्केट हमारी क्लोज हुई है उसका जो हाई था ये था एंड जो इसका लो था ये था, ठीक है। और मार्केट जहाँ पे अभी बंद हुई है ना 9050 पे, अब ऊपर की तरफ मार्केट जाती है तो ठीक हमारा आप देखोगे ये सप्लाई जोन यहाँ पे आ रहा है जो कि हमारा इसी रेंज के बीच में कहीं ना कहीं मिल रहा है। तो मार्केट जाएगी अगर ऊपर तो मार्केट जो है इस सप्लाई जोन के आसपास, सीपीआर के आसपास आके और मार्केट जो है हो सकती है यहाँ से टर्न नीचे की तरफ हो जाए, क्योंकि हमारे ये लेवल्स हैं। और मार्केट इसी तरह से या तो नीचे नहीं गिरती, फॉल नहीं होती जब तक कि कोई न्यूज़ ना आए, और ऐसे ही मार्केट चढ़ने नहीं लगती जब तक कि कोई सपोर्ट ना मिले। तो मार्केट एक बार सपोर्ट लेती है, रेजिस्टेंस लेती है, तभी या तो ऊपर जाएगी या तो नीचे जाएगी, ठीक है। तो ये तो हो गई उस दिन की करंट वाली बात। अब हम बात कर लेते हैं अगले दिन के लिए। अगले दिन के लिए सीपीआर हमारा कहाँ पे फॉर्म हो रहा है, तो इसमें एक ऑप्शन होता है, यहाँ पे देखेंगे कि आप सो टुमारो पाइवट्स भी है यहाँ पे एक ऑप्शन। तो आप देखेंगे कि ठीक जो है मार्केट हमारी जहाँ पे बंद हुई है, हमारी जो मार्केट जहाँ पे बंद हुई है तो ये ठीक सीपीआर के आसपास जो अगले दिन का जो हमारा एक सीपीआर बन रहा है, जो रेंज बन रहा है, ये यहाँ पे है जहाँ पे मार्केट बंद हुई है। तो अगर मार्केट यहाँ आके सपोर्ट ले रही है, यहाँ पे आके सपोर्ट ले रही है, तो मार्केट ऑल द वे कहाँ जाएगी, ये ठीक जो है इस तरीके से 9080 को ब्रेक करते हुए ये ऊपर की तरफ ये इस रेंज के आसपास आके फिर हो सकती है इस तरीके से ये आके गिरे, ठीक है, ऐसे गिरे, फिर ऐसे गिरे, फिर ये सीपीआर की तरफ आए, फिर नीचे की तरफ आए, फिर डे लो की तरफ आए। तो इस तरीके से मार्केट कल जो है एक्ट करने वाली है। अब ओवरनाइट क्या होता है, जो न्यूज आ रही है कल के लिए और बहुत ही सेंटीमेंट थोड़ा ख़राब लग रहा है मुझे, तो ओवरनाइट कुछ भी हो सकता है। ये मेरी एनालिसिस थी, कैसे मैंने रेंज निकाला, कैसे मैंने ऑप्शन डेटा से आपको सपोर्ट बताया, कैसे रेजिस्टेंस बताया, और ट्रेंड लाइन भी हमारा कहीं ना कहीं ये एक दर्शा रहा है कि भैया यहाँ से जो है सपोर्ट लेके बार बार मार्केट ऊपर की तरफ उठ रही है। ओके, तो अगर मैं इसको 15 मिनट में इसको एनालाइज करूँ 15 मिनट में और ट्रेंड लाइन अगर ड्रॉ करूँ, अभी जो इमीडिएट वाला ट्रेंड लाइन है तो अभी कैसे वो ड्रॉ होगा वो बता देता हूँ मैं आपको। इसको डिलीट करता हूँ, इसको डिलीट करता हूँ, ठीक है। तो कैसे ड्रॉ होगा ट्रेंड लाइन, एंड देखिए कितनी अच्छी तरीके से जो है हमारा ये ट्रेंड लाइन फॉर्म हो रहा है। ओके, कितने अच्छे तरीके से जो है ये फॉर्म हो रहा है यहाँ पे। अब मार्केट अगर ऐसे इस तरीके से आती है तो ये यहाँ पे ट्रेंड लाइन पे आके मतलब 9000 के आसपास ये सपोर्ट लेके फिर से मार्केट उठ सकती है। अदरवाइज अगर यहाँ पे ओपन होती है, क्योंकि हमारा सीपीआर था यहाँ पे, तो यहाँ से मार्केट 9130 के आसपास जाएगी। फिर जो है वहाँ से अगर इसको सप्लाई जोन मिलने लगा, क्योंकि यहाँ पे सेलर्स आ सकते हैं एंड ऊपर की तरफ जो जोन है अगर मार्केट इसको भी ब्रेक करती है तो ऊपर की तरफ से कहीं सप्लाई जोन आ जाए। तो ये कल के लिए मार्केट का मेरा व्यू है। सो गाइज कैसा लगा ये वीडियो, प्लीज़ ये वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और जो मेरा मेथड है काम करने का, जो मेरा रेंज है आ, काम करने का जो रेंज निकालने का तरीका है, उसको अगर आप नहीं समझ रहे हैं तो आप पिछले वाले वीडियोज़ को जाके मेरे देख सकते हैं, जिसमें मैंने ई एम ए हैक्स के ऊपर वीडियो बनाया हुआ है कि ई एम ए को हम लोग मल्टी टाइम फ्रेम में कैसे एनालिसिस करके मार्केट का सपोर्ट रेजिस्टेंस कैसे निकाल सकते हैं। और आपको फॉलो करना चाहिए हायर टाइम फ्रेम, और हायर टाइम फ्रेम में हमें ये पता चल रहा है कि मार्केट का जो ट्रेंड है अभी जो है वन आवर में जो है ये ठीक ठाक ऐसा नीचे की तरफ से इसको सपोर्ट मिल रहा है, तो हो सकता है कल के दिन में मार्केट जो है इस पर्टिकुलर एक दो रेंज को मार्केट आके एक बार टेस्ट करे एंड फिर नीचे की तरफ जाए, ठीक है। सो गाइज फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में निफ्टी के एनालिसिस के साथ।